चलिए आज देखिए, अभी कुछ बच्चे जो प्रोग्राम वाले हैं, सभी बच्चे एग्जाम दे के आए हैं। अगला पेपर आपका है financial account का। तो एफए का जो है financial account की बात कर रहे हैं हम, दैट इज financial account. इसके अंदर कितने प्रैक्टिकल चैप्टर है और कितने थ्योरी है और कितने मार्क्स का प्रैक्टिकल पूछा जाएगा और कितने मार्क्स का थ्योरी, इन सभी चीज़ों को देखते हैं हम इसमें, ठीक है। अगर मैं हम इसके अंदर सबसे पहले बताएं जिसके अंदर आपको प्रैक्टिस करना है यानी प्रैक्टिकल चैप्टर, और एक कुछ मैं लिख देता हूं यहाँ पे सर थ्योरेटिकल चैप्टर। यूनिट वगैरह मैं छोड़ देता हूँ, किस यूनिट का क्या है, नहीं है, ये है, वो है, वो सारी चीज़ें हटा देते हैं। हमें बस ये फोकस करना है कि भैया प्रैक्टिकल चैप्टर इतने हैं, इसमें से ये चैप्टर करने हैं, ये आप ये भूल जाइए अभी यूनिट वन, यूनिट टू, यूनिट थ्री। सबसे पहले अगर प्रैक्टिकल चैप्टर की बात करें हम, तो सबसे पहले हमें जो करना चाहिए दैट इज फाइनल अकाउंट। और ये इसलिए मैं हर बार बोल रहा हूँ फाइनल अकाउंट करिए, क्योंकि इससे आप अच्छे तरीके से इलेवेंथ क्लास में इंटरेक्ट हो। बस कुछ एडवांस एडजस्टमेंट है जो कि मैंने आपका अलग से एडजस्टमेंट के सत्रह अठारह जो भी एडजस्टमेंट है वो करा हुआ है। इसके बाद आपको जो चैप्टर उठाना चाहिए वो उठाना चाहिए आपका इन्वेंट्री। आपको याद होगा इन्वेंट्री, इन्वेंट्री चैप्टर आपका किसी से लिंक नहीं है, ये बिल्कुल न्यू है और ना ही अकाउंट से लिंक है। ये ये जो पूरा का पूरा लगभग लगभग एकदम सिंपल सा चैप्टर है जिसके अंदर लीफो फीफो मेथड, इसमें से भी क्वेश्चन, जिसमें से श्योर श्योर क्वेश्चंस पूछे ही जाएंगे आपके। तीसरे नंबर पे आप चैप्टर स्टार्ट करिए सर, कौन सा, डेप्रीशिएशन। डेप्रीशिएशन। अब फाइनल अकाउंट में कौन सा करना है, कुछ बोल रहे हैं सर मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट, ऐसा नहीं, सिंपल क्वेश्चंस पूछा जाता है, जीएसटी वाला करके जाना है। इन्वेंट्री में लीफो फीफो वेटेज तीनों आ सकता है, तीनों में से कोई एक आ सकता है। डेप्रीशिएशन के अंदर हमारे तीन टॉपिक्स हैं, मैं टॉपिक्स भी लिख रहा हूं यहाँ पे। सर डेप्रीशिएशन में क्या क्या टॉपिक है, एक तो सिंपल हो गया हमारा जो कि इलेवंथ वाला हो गया हमारा S L M W D B, तो ये आने के चांसेस कम है। एक होता है हमारा चेंज मेथड, है ना, और एक होता है हमारा कौन से वाला, चेंज मेथड के बाद देखा जाए तो एक है हमारा यहाँ पे प्रोविजन वाला, और एक है रिवैल्यूएशन। रिवैल्यूएशन वाला वीडियो भी मैंने डाल दिया है, अगर आपने देखा हो तो रिवैल्यूएशन का डाल दिया है। और जीएसटी का इसके अंदर इंपॉर्टेंट है तो अलग से मैंने डाला है, एक क्लास और डाल दूंगा। तो ये डेप्रीशिएशन में टॉपिक्स हैं, जल्दी जल्दी करेंगे फटाफट से आपको समझ समझ में आ जाएगा। इसके बाद क्या पढ़ना चाहिए सर, मैं प्रैक्टिकल क्वेश्चंस की बात कर रहा हूं। इसके बाद नंबर चार पे, नंबर चार पे जो आपको पढ़ना है दैट इज आपको पढ़ना है सर ब्रांच अकाउंट। बहुत सिंपल चैप्टर है, इसमें से भी क्वेश्चन श्योर श्योर पूछा जाएगा, मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी वाले चैप्टर लिख रहा हूं, ठीक है। इसके बाद आपका कौन सा पढ़ना है सर आपका, इसके बाद डिपार्टमेंटल पढ़ लो आप।
तो पाँच चैप्टर हो गए। एक और चैप्टर है जो मैं इधर लिख देता हूँ, दैट इज आपका लीज। और एक चैप्टर जो कि मैं कह रहा हूं कि मैंने छोड़ दिया, दैट इज एनपीओ, क्योंकि एनपीओ आपका फाइनल अकाउंट में चॉइस आएगा तो इसको आप छोड़ भी दोगे तो कोई हर्ज नहीं है, बस ऊपर ऊपर से आपका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, ऊपर ऊपर से आप उसको देख के जा सकते हो। तो हमारे सिलेबस के अंदर प्रैक्टिकल चैप्टर इतने ही हैं, इससे ज्यादा नहीं है हमारे प्रैक्टिकल चैप्टर। अगर स्टार्टिंग में आप देख रहे हो जर्नल एंट्री, कैश बुक और बहुत सारी चीजें हैं, तो उनमें से क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते, नॉर्मल इसमें से ही आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब थ्योरेटिकल की बात करते हैं। थ्योरेटिकल में कुछ हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ए एस नाइन ना थ्योरिटिकल, थ्योरी में आ जाएगा आपका, ए एस ट्वेंटी सिक्स भी आपका थ्योरी में आ जाएगा। हालांकि जो इन्वेंट्री है वो ए एस टू में कवर हो गया ये पूरा का पूरा, ठीक है ना, ये थ्योरी हो गया। इसके बाद आपके थ्योरी में आ जाएगा क्या sir, assumption and principle. Sir assumption और प्रिंसिपल क्या होता है, वही going concern, separate legal entity, आपका मनी मेजरमेंट, हिस्टोरिकल कॉस्ट, वही सारा है ऑल, ठीक है। इसके बाद क्या आ जाएगा आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एंड आईएफआरएस। इसके बाद क्या आ जाएगा आपका accounting basis of account. Basis of account में क्या आ जाएगा, एक्रूअल बेसिस अकाउंट जो कि हमारा होता था, और कैश बेसिस अकाउंट, उन दोनों के बीच में डिफरेंस आ जाएगा। कुछ आपके इस प्रैक्टिकल चैप्टर के भी थ्योरी बनेंगे, जैसे डेप्रीशिएशन में से बन जाता है कि डेप्रीशिएशन एसएलएम और डब्ल्यूडीबी में क्या डिफरेंस है, डिपार्टमेंट और ब्रांच में क्या डिफरेंस है, ये थ्योरी इसके अंदर से बन जाते हैं। आपका इन्वेंट्री में से बन जाएगा कि पर, इन, पीरियोडिक इन्वेंट्री सिस्टम और परपेचुअल इन्वेंट्री सिस्टम क्या होता है, एक्सप्लेन करिए इस हिसाब से। और क्या बन सकता है सर, एक प्रैक्टिकल कभी-कभी वैसे कि हालांकि आपका यही थ्योरेटिकल और यही प्रैक्टिकल थ्योरी के भी मैंने ऑलरेडी सारे के सारे चैप्टर्स करा के जो इलेवेंथ का बेसिस था उसके अकॉर्डिंग डाल दिया है, तो आपका ये पूरा है। लेकिन हमारे पास सर बचा है टेंटेटिवली देखा जाए आठ से दस दिन की बात कर लेते हैं, आठ से दस दिन, तो हम कैसे कैसे चैप्टर को तैयार करें और कौन से चैप्टर हम जल्दी जल्दी कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप टारगेट लोगे फाइनल अकाउंट को। फाइनल अकाउंट करने में हालांकि एक दिन पूरा लग जाएगा आपको, लेंदी है ये, पूरा वन डे लीजिए। करने का क्या तरीका है, पहले बेसिक दो क्वेश्चंस देख लीजिए, दो क्वेश्चंस मतलब कि जो बेसिक करवाए फॉर्मेट कौन सा डायरेक्ट एक्सपेंस है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, अगर आता है तो वो भी देखने की जरूरत नहीं है। इसके बाद लगातार सारे के सारे एडजस्टमेंट देखिए आप कि एडजस्टमेंट क्या है, वो, वो एडजस्टमेंट आपके नोटबुक में लिखा हुआ है ऑलरेडी, उस एडजस्टमेंट को देख लिया। अब सीधा सीधा क्वेश्चंस करना है आपको, वीडियो बिल्कुल भी नहीं देखना, सीधा क्या करना है क्वेश्चंस लगाना है। एक वीडियो क्वेश्चंस का देख लीजिए, सीधा क्वेश्चन करना है।
क्वेश्चन करते समय पे आप रुक गए, फिर उस क्वेश्चंस का आपको वीडियो देखना है बुक का। समझ में आई बात आपको? यानी आपने क्वेश्चन नंबर नाइन निकाला, नाइन मैंने बोला सेल्फ करेंगे, बिल्कुल सेल्फ करिए क्योंकि एग्जाम में आपको लिख के आना है, तो सेल्फ करने से एक आपकी प्रैक्टिस भी हो गई। दूसरा, अगर वो क्वेश्चन आपका करते करते रुक जाता है तो आप वीडियो में जाके जितना पार्ट आपको रुका है वहीं पे देख के आप समझ के अपना टाइम बचा लोगे आप। तो ये करना है इसके अंदर। इन्वेंट्री के अंदर आपका एक दिन बहुत ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा मैंने बता दिया एक दिन। डेप्रीशिएशन के अंदर आपका वन डे बहुत है, आराम से हो जाएगा। ब्रांच के अंदर एक दिन से ज्यादा लग सकता है, तो एक से दो दिन आप इसके अंदर आराम से लगाइए। तो टाइम देख लीजिए, एक दो तीन और दो पांच दिन। आपका डिपार्टमेंटल एक दिन में हो जाएगा, छह दिन। अब बच गए हमारे पास मान लो दो दिन बोल लो, तीन दिन बोल लो, उसमें थ्योरी करना है आपने। और थ्योरी को आपको ऐसे करना है कि आप इकट्ठा थ्योरी करने की कोशिश ना करें। आप जैसे कि फाइनल अकाउंट पूरा दिन है, एक थ्योरी कोई सा भी उठा लें, जैसे अजम्पशन प्रिंसिपल हमारे नौ से दस हैं, तो एक अजम्पशन सोच लो कि डेली करेंगे, तो एक अजम्पशन जब करोगे तो नौ से दस, तो नौ से दस दिन में एक एक करके ही पूरा क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा हमारा। ये प्रोस्पेक्टिव लेके चलना है। लास्ट के दिन में आप थ्योरी आराम से रिवाइज करोगे। अब कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं, बोलते हैं सर क्या थ्योरी हम हिंदी में लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल, आप थ्योरी हिंदी में लिख सकते हो और प्रैक्टिकल सारा इंग्लिश में दे सकते हो आप। आपने चाहे अडॉप्ट जो आपने ऑप्ट किया है एग्जाम देते टाइम पे, या इंग्लिश मीडियम ऑप्ट किया है या हिंदी मीडियम, आपको स्टडी मटेरियल हिंदी मीडियम में मिला है या इंग्लिश मीडियम, उससे कोई लेना देना नहीं है इसके अंदर, ठीक है ना। तो वो सारा इसके अंदर हमारा, हमें इस तरीके से लेके चलना है। तो ये ओवरऑल जो आपको स्ट्रेटेजी बनाना है, यही सिस्टम फॉलो करो, बहुत जल्दी हो जाएगा। अगर मान लो फाइनल अकाउंट एक दिन में हो जाता है, आपने पहले से प्रैक्टिस करा हुआ है, और इसके लिए आपको क्या करना है सर, आपको जो प्रैक्टिस करना है दैट इज आपके पास बुक अवेलेबल है तो बुक, और प्लस में आपको टेन ईयर के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं। मैंने जितने भी वीडियो की क्लास के अंदर कराया हुआ है सारे बुक के क्वेश्चंस कराए हुए हैं और कुछ एक टेन ईयर के क्वेश्चंस भी कराए हुए हैं। तो टेन ईयर के क्वेश्चंस और बुक के क्वेश्चन में आप ढूंढोगे ना तो कई बार सिमिलर मिल जाएंगे आपको, सेम क्वेश्चन टेन ईयर में और सेम क्वेश्चन बुक में, तो वो कॉमन क्वेश्चंस हो गए आपके। तो इस हिसाब से आपको प्रैक्टिस करना है। टेन ईयर भी आपके दो तरीके से गिवन है, कुछ बच्चे अभी नए हैं तो टेन ईयर आपको पढ़ना नहीं आएगा। टेन ईयर को ना तीन हिस्से में बांटा गया है बेसिकली, इसको तीन हिस्से में कैसे बांटा गया है, ये मेरे पास दूसरे सब्जेक्ट का टेन ईयर है, मैं आपको बता दूं तीन हिस्से में कैसे बांटा गया है। सबसे पहला जो हिस्सा है वो दैट इज आपका थ्योरेटिकल में बांट दिया है, क्योंकि जो सभी चैप्टर के हैं एक ही जगह थ्योरी डाल दिया मैंने उसके अंदर, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एक ही जगह डाल दिया है सारा, जो कि आपको आसान हो जाए। उसके बाद फिर हमने यहाँ पे बनाया है प्रैक्टिकल, क्योंकि उसके अंदर जितने भी नोट्स डाले थे मैंने टेन ईयर के अंदर वो सारा प्रैक्टिकल मैंने इकट्ठा दे दिया था। फाइनल अकाउंट के खूब सारे क्वेश्चन डाल दिए थे स्टेप वाइज। फिर आपको मिलेगा सारा प्रैक्टिकल, और फिर आपको मिलेगा पास्ट ईयर में जो पेपर आए हुए हैं क्वेश्चंस पेपर। क्वेश्चंस पेपर को आप कैसे सॉल्व करेंगे, लास्ट दो हज़ार से स्टार्ट करेंगे, 2022 का क्वेश्चन पेपर। हर बच्चों को यही रिकमेंडेशन है कि 10 ईयर में कुछ क्लरिकल एरर हो सकता है तो आप उसमें टेंशन ना लें। दूसरी बात, आप 2020 का जो पेपर आया होगा 10 ईयर के अंदर, 2020 लॉकडाउन में था, कोविड के ड्यूरेशन में, उस टाइम पे ओपन बुक एग्जामिनेशन था। अगर वो पेपर आपको दिखे तो उसके पेपर को आप एक बार देख लीजिए। अगर बहुत टफ लगे देखने में कि यार ऐसा पेपर आ गया तो क्या पता हम पास भी हो पाएंगे या फिर नहीं हो पाएंगे, तो वो माइंड से एकदम निकाल दीजिएगा, वैसा पेपर नहीं आएगा। वो ओपन बुक का पेपर था 2020 का, तो उस पेपर को तो आप बिल्कुल दिमाग से निकाल के चलिएगा। जस्ट एक ओवरव्यू आपने ले लेना है। उसमें बहुत सारी चीजें एक्सेसिव भी पूछ लिया गया था क्योंकि उसमें ओबी था, घर बैठ के बच्चों ने पेपर देना था तो जैसा मर्जी टफ पेपर बनाया हुआ था। हाँ, 19 का देख सकते हैं, 18 का देख सकते हैं, 17 का देख सकते हैं। इस तरीके से पूरा का पूरा आप क्या कर सकते हो, 10 ईयर देख सकते हो। तो financial account की मैं बात कर रहा था, तो इस हिसाब से आपको पूरा का पूरा पढ़ना है। इसके अंदर कोई भी ऐसा नहीं है जिसको आप छोड़ दोगे। सिंपल देखो, अगर मैं चैप्टर प्रैक्टिकल देखो कितने कम प्रैक्टिकल चैप्टर है आपके। अगर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में अगर होते तो एक बुक के अंदर इतने चैप्टर नहीं होते, जबकि वहां पे 3 बुक था आपका। और रिटायरमेंट के क्वेश्चन 100 क्वेश्चन थे, एडमिशन के क्वेश्चन 100 प्लस क्वेश्चन हो जाते थे हमारे, ठीक है, इतने इतने क्वेश्चन। लेकिन अब यहाँ पे तो आपको क्वेश्चन 30-35 ही मिल रहे हैं लगभग लगभग, तो वो तो आप जल्दी जल्दी कर सकते हो। तो ये सारा का सारा प्रोसीजर है और डेली बेसिस पे आपको करना है। और जो भी आप करते जाओगे, जैसे आपने फाइनल अकाउंट कर लिया तो ऐसा नहीं है कि फाइनल अकाउंट करने के बाद आप भूल गए। फाइनल अकाउंट करने के बाद आप रिवीजन करने बैठ जाओ। रात में जब आपका खत्म हो जाए तो आप इन्वेंट्री कर रहे हो, लेकिन एक बार फाइनल अकाउंट भी रिवीजन करो। ये 10 दिन तक आपको रूटीन फ्लो में लेके चलना है, 9 से 10 दिन। आपके पेपर में ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा जो आपको नहीं आता होगा, सारे प्रैक्टिकल आते होंगे। एक क्वेश्चन प्रॉपर थ्योरी का आने वाला है, बाकी सभी क्वेश्चंस आपके प्रैक्टिकल आएंगे ए और बी पार्ट में, उसमें कुछ पार्ट आपके थ्योरी के। मैं कल एक और वीडियो बना लूंगा जिसके अंदर आपका 10 ईयर से रिलेटेड सारा का सारा पेपर डिस्कस कर लूंगा। देखो कैसा हमारा पेपर आता है, आप एक बार देख भी लोगे तो आपको एक बार कॉन्फिडेंस आ जाएगा, अच्छा इस टाइप का हमारा पेपर आया हुआ है। मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, कल पीडीएफ अवेलेबल होगा तो मैं पीडीएफ सामने आपको दिखा दूंगा उसमें, ठीक है ना। तो इस हिसाब से आपको सारा का सारा करना है। तो जो बच्चे अभी सोच रहे हैं कि अब देखो कुछ यहाँ पे एक डाउट ये भी आता है, सर अभी तक तो हमने कुछ भी पढ़ा ही नहीं तो हम कैसे कर लेंगे? तो नहीं पढ़ा तो उसके लिए मैं आपको टाइम दे रहा हूँ। जिन बच्चों ने पढ़ा है उनके लिए एक दिन थोड़ी ना लगेगा फाइनल अकाउंट पे, वो तो 2-4 क्वेश्चन 10 ईयर से करेंगे हो जाएगा। उनके लिए मैंने बताया है अभी से कर लोगे तो ये सारे के सारे चैप्टर हो जाएंगे। और जिन बच्चों ने शुरू से पढ़ रखा है वो तो 2 बार रिवाइज कर सकते हैं इसको। और आपके एग्जाम में मैं ये मान के चलूं जो ट्वेल्थ का स्टैंडर्ड था ना, वहां समय कम हो जाता था आपका। अब यहाँ पे अकाउंट्स पे मैं कहूंगा समय कम नहीं होगा, आपको आता नहीं होगा।
क्योंकि यहाँ पे सिर्फ आपके आएँगे पाँच क्वेश्चन और पाँच क्वेश्चन के लिए आपको इनफ टू इनफ टाइम होगा। यहाँ पे प्रॉब्लम यही होगा कि आपको क्वेश्चन नहीं आता होगा अगर आपने नहीं चैप्टर किया होगा। ट्वेल्थ में ये रहता था कि हमने चैप्टर कर तो लिए हैं लेकिन टाइम की वजह से हमारे कुछ क्वेश्चन छूट गए हैं, लेकिन उसका बिल्कुल उल्टा यहाँ पे हो जाता है। हाँ, जब सेकेंड सेमेस्टर टू में जाओगे कॉर्पोरेट अकाउंट में तो डेफिनेटली वहाँ पे तो आपको टाइम नहीं मिलेगा क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे चैप्टर्स आ जाते हैं, ठीक है ना। तो बस मैं आपको यही डिस्कस करने के लिए आया था। डाउट सेशन के लिए मैं कल एक न्यू नंबर, कल मैं दस दो बजे तक शायद एक पेपर है फाइनेंशियल मैनेजमेंट सेमेस्टर तीन वाले बच्चों का और सेमेस्टर पाँच वालों का, तो दो तीन बजे तक अगर आपके पहले डाउट भेजे हैं नहीं सॉल्व हुए हैं तो दो तीन बजे तक कल मैं डाउट तो सिर्फ उन्हीं के ऊपर फोकस रहेगा। बाकी कल के बाद एक आपको न्यू नंबर दिया जाएगा जिसपे आपका डाउट टाइम टू टाइम फटाफट सॉल्व होना चालू हो जाएगा, ठीक है ना। न्यू नंबर देंगे डाउट के लिए। चलिए, किसी बच्चे को कोई डाउट क्लियर है? और लास्ट क्लास के लाइव सेक्शन में जाके आप जीएसटी के कॉन्सेप्ट को इनपुट को कर सकते हैं। तो नेहा, सिमरन, पीयूष, ऑनर्स वाले बच्चों का अभी टाइम है तो वो पहले फोकस करें जो उनका अगला एग्जाम, अगला एग्जाम कौन सा ऑनर्स का? एनवायरमेंटल ईवीएस, वो तो सिंपल सा चैप्टर है, इसमें इतना ज्यादा नहीं है। आप देखोगे ईवीएस का पेपर तो सिंपल आता है तो उसमें ज्यादा नहीं, फिर भी धीरे धीरे ऑनर्स वाले बच्चे तो लेके चलो आप, ठीक है ना। रेगुलर वालों का तो आठ को ही पेपर है, तो रेगुलर वालों का आठ को पेपर है तो नौ को तो एसओएल वालों को दिख जाएगा कि पेपर का पैटर्न क्या होता है। नेक्स्ट पेपर एफए है, ऑनर्स वालों बच्चों का तो अलग है, प्रोग्राम वालों का एफए है, I know. चलिए मैं क्लास को डिस्कनेक्ट करता हूं। नेक्स्ट फिर से मैं कल दो बजे के बाद, जैसे कि एफएम का एग्जाम हो ही जाएगा बच्चों का, तो फिर मैं शाम को ही क्लास या फिर सुबह क्लास जैसे भी हो शेड्यूल में लगा दूंगा।